अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Syed Omar Farooq अपने चैनल Omar Speaks की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों आज के एपिसोड भी हज स्पेशल एपिसोड है और आज के एपिसोड में कुछ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस तैयार हो गई है, हमारे वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर हैं जो निगरान हुकूमत के हैं, उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो तैयार कर ली गई है, क्योंकि उन्होंने पिछले हफ्ते प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, बट वो बहुत सारी रीज़न्स जो मैं पिछले अपनी वीडियोस में बताता आ रहा हूँ आपको, उसकी वजह से उसको बिल्कुल कैंसिल कर दिया गया था और ये भी नहीं बताया गया था कि दोबारा कब होगी। तो अब उम्मीद है कि एक से दो दिन के अंदर अंदर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो कर दी जाएगी हज की पॉलिसी से रिलेटेड। तो उसके कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ अहम नुकात हैं, कुछ मंदरजात हैं जो सामने आने शुरू हो गए हैं, जो र्यूमर्स हैं, जो लीक्स हैं वो आने स्टार्ट हो गई हैं मीडिया पे भी, सोशल मीडिया पे भी, न्यूज़पेपर में और इंटरनेट पर भी। तो वो कुछ जो लीक्स एंड र्यूमर्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ और मोस्ट प्रोबेबली यही सारी वो तमाम बातें होंगी जो मैं आपको बता रहा हूँ। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हज और उम्रा से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर अभी क्लिक कर लें। जी तो दोस्तों वो कौन कौन सी ख़बरें हैं, बट उसके साथ साथ अल्लाह ताला से ये भी दुआ है कि अल्लाह ताला वो तमाम लोग जो इस साल हज पे जाना चाहते हैं दो हज़ार चौबीस में, तो उन तमाम लोगों की दिल की मुराद पूरी फरमाए और अल्लाह ताला उनको एक मकबूल हज करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और वो इंशाअल्लाह अपने अज़ीज़ व अक़ारिब के साथ, अपने वालिदैन के साथ, अपने बच्चों के साथ ज़रूर हज करने जाएँ और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। तो ख़बरें जनाब ये हैं कि हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि हमने जो दस लाख पैंसठ हज़ार और दस लाख पचहत्तर हज़ार शुमाली और जनूबी इलाकों के लिए जो अनाउंस करना है, उसमें से हमारे मुआहदे जितने भी हो जाएंगे उनमें से जितनी रकम भी बचेगी वो हम हज से पहले ही लोगों को अदा कर देंगे, ताकि जिन जिन को लोगों को जो मुश्किलात हैं, जो पैसों की तंगी होती है, वहाँ पे जाने के लिए जो अखराजात का थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, तो वो तमाम लोगों को पहले ही मिल जाएँ और लोगों को परेशानी का सामना ना करना पड़े। क्योंकि दो हज़ार तेईस तक यही पॉलिसी थी कि जो पैसे बच जाते थे वो हज पर वापस आने के बाद लोगों को अदा की जाती थी। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आप इस साल पहले ही अदा कर दिए जाएंगे। उसके साथ साथ हुकूमत ने यह भी ऐलान करने का सोचा है कि जनाब तमाम लोगों को चाहिए कि वो अपने बैंक अकाउंट्स जो हैं वो सेपरेटली आप लोग ओपन करवाएं। और पिछले साल भी बड़ा प्रॉब्लम हुआ जब लोगों ने जॉइंट अकाउंट या किसी और के साथ अकाउंट में पैसे जमा करवा दिए और फिर जब रिटर्न करने का मामला आता है तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना सामना करना पड़ता है। तो आप लोगों ने अभी से ही अपने सेपरेट अकाउंट्स ओपन करवा लेने हैं। हुकूमत ने यह भी ऐलान करना है कि जिन लोगों के पासपोर्ट दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक या आईडी कार्ड दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक एक्सपायर होने वाले हैं तो आप वो अभी से ही रिन्यू करवा लें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। इसी के साथ आपको जो हेल्थ सर्टिफिकेट हैं वो आपको सबमिट करवाने पड़ेंगे, उसमें कोरोना भी है, उसमें पी सी आर भी शायद शामिल ना हो इस दफ़ा, पिछले साल तक था वो। और इसके साथ अगर किसी को कोई माजूरी है तो वो लोगों को शो करनी पड़ेगी और उसके साथ अपना कोई हेल्पर साथ लेके जाना पड़ेगा, ये भी इसमें अनाउंस कर दिया जाएगा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और ये भी हुकूमत अनाउंस करने वाली है कि जो लोग यानी कि ख़वातीन जो लोग सेपरेटली हज करने जाते हैं तो वो शायद इस साल भी पॉसिबल ना हो। इंस्टॉलमेंट की जो जो प्लान था वो इस साल ज़ेर गौर ज़रूर आया है, बट उसको अभी तक इम्प्लीमेंट करने का कोई प्लान नहीं है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता दिया जाएगा। जो बहरी जहाज़ के थ्रू सफ़र करने का जो प्लान है वो भी अंडर डिस्कशन है, बट प्राइवेट सेक्टर शायद वो इम्प्लीमेंट कर ले, बट गवर्नमेंट सेक्टर इस तरह का अभी कोई प्लान लेना लेके आना नहीं चाह रही है। डॉक्यूमेंट्स के बारे में जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको ये कहा गया है कि आप अपने एन ओ सीज़ जो हैं वो बनवा लें। अगर आपके पासपोर्ट अगर प्राइवेट बने हुए हैं तो वो आप सरकारी पासपोर्ट वो बनवा लें ताकि आपको बाहर जाने में कोई इशू ना हो। तो ये तमाम डिटेल्स हैं। कोई मज़ीद कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मुझे अगर इन्फॉर्मेशन होगी तो मैं ज़रूर बताऊँगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।